हुआ असलाम लीकु Mobilूम ऑड्री था हुआ अप जॉइन सिस्टम के बारे में ही बात करें कंग हुआ हुआ जी जॉइंट फेमिल्टी बिच्टम से देखा जाहित तो हमारे यहां पर joint family system इसलाम में नहीं है लेकिन हमारे यहां पर सुसाइटी में पाकिस्तान में mostly यहां है कि तकरीबर 90% जो है joint family system है जब आप शादी करके जाती हैं तो आपने सास, ससुन, नंद और देवर, दिवरानी, जिठानिया इनके साथ ही रहना होता है और मैं भी joint family में ही रहती हूँ लेकिन मेरा portion जो है वो अलग है लेकिन, देखें, joint family system में न रहने के लिए थोड़ा सा आपका दिल बड़ा होना चाहिए हकीकत है, आपका थोड़ा सा दिल बड़ा होना चाहिए थोड़ा आपको positive के हवाले से होना चाहिए थोड़ा positive होना चाहिए अगर आप इंतहा का negative सोचेंगे तो आप नहीं रह सकती और इसके लाव़ यह के थोड़ी बरदाश, थोड़ी हिमत इस चीज़ की जरूरत तो होती होती है जाहिर है जब आप एक totally एक different family से आ रहेंगे और आप इतनी बड़ी different लोगों में आप आ जाएंगी और बिल्कुल मुख्लिफ लोग होंगे उनके साथ आपका रहना, घुला मिनना, उनके रस्मों रिवाज उनका रहन से नपनाना थोड़ी सी problem जरूर होती है लेकिन यह के ना मुम्किन होता अच्छा अब हम जो हैं पहले अगर मैं आपको इसके positive चीज़ें दिखा दी जाएं joint family में तो joint family में positive negative दोना होती है positive इसे वाले से हैं कि जाहर है अगर तो बहुत अच्छे लोग या बहुत अच्छी सुस्राल आपको मिलगी है लेकिन अपको बहुत अपके साथ खड़ी होगी अपका साथ देगी लेकिन अगर यहीं वहीं पे अगर आपको एक बहुत जादा बुरी और बुरी हवाले से यानि कुछ सुस्राल ऐसी होती है जो बहु या अपने बेटे की शादी इसलिए करती है कि जी हमें घर के लिए नुकरानी मेल जाएगी तो यह गिनन आपको बहुत जादा प्रॉब्लम का फेस करनी पड़ेगी पिर सबसे बड़ी बात आ जाती है हमारी जॉइंट फैमली में हमें सर्वाइब करने के लिए हमारा जो पार्टनर होता है जो हमारा पार्टनर है ना उसकी जो है कह दें के उसका साथ देना उसका साथ खड़े रहना बहुत ज़्यादा ज़रूर है अगर अपका पार्टनर अपके साथ नहीं खड़ा या अपके लिए नहीं बोल पाता य आपके लिए स्टेंड नहीं ले पाता तो मेरे ख्याल से फिर एक अकेली लड़की का जॉइंट फैमली में सर्वाइब करना मतलब बहुत बहुत मुश्विल हो जाता है सम्टाम इंपॉसिबल भी होता है और फिर आपको पता है से रिश्टे का एंड क्या होता है तो देखें पहले तो आपने हिम्मत रखनी है सेगी निम्मर पर आपने अपने दिल को बड़ा खुला करके जाना है दीखें हम देखें जब हम किसी अगर वही चीज हमारी मदर या हमारी सिस्टर हमें कुछ कह देती है मजाकतन या कुछ ऐसा कह दे तो हम शायद बुरा नहीं मानते अवाइड करना इगनोर करना ये चीज़ आपको सीखनी पड़ेगी उसके लावा थर्ड चीज़ यह है कि आपने देखें यह जो होता ना खुश करना लोगों को खुश करना मैं अब पिछले दिनों मुझे एक डियम आया था तो उसमें मैंने अगर आपने आप मेरे पुर ज़्यादा करती हों और वो मुझे खुश नहीं होती नंद सास तो देखें अगर तो आप वहाँ पर किसी को खुश करने लग जाएंगे ना यह किन माने कभी भी जो आप से पहले दिन ने खुश हो उसमें खुश होना ही नहीं है जितना मरसी आप कर लें आप अपने लोग यह को आठ साल हो गया और अभी तक मेरी सास मुझे से खुश नहीं है यानि मैं अगर कोई भी काम करना हूँ तो उन्हें उसमें बुराई ही नज़र आती है निटली यार आठ साल आपके सास आपसे खुश नहीं हो तो आपको क्या लगता है कि वो आगे भी खुश हो जाए लोगों को खुश करना ये चीज़ मेरे नजदीक आइधिंक बिलकुल एक यूजलेस है क्यों हम लोगों को खुश करें वज़ा उसके इलावा आजाता है कि जी जैसे कि जाएंट फैमिली में अब वह एक बात के हमें रूम एक दिया जाता है कि आपने इसी रूम में रहना है तो देखें आपको वह एक रूम तो दिया है न अब जो लेडीज उसे हम बना देती है नहीं उस एक रूम को ही आपने अपनी दनिया बना लें उसी एक रूम में सकून कर लें आपका पार्टनर और आप ऊस रूम में खुश रहें नेगयाटिविटी उस रूम से निकाल यह चीज अच्छे तरीके से अपने जो है वो रखें कुछ लेडी जो होती है जाहिर है इसके लावब कुछ ऐसी कॉमेंट्स या ऐसे डियम थे कि मुझे जैसे के जी मुझे मैं कुछ भी अपना करने चाहरी होती हूं तो मतलब मेरी सास या मेरी नंद बोलती है तुम यह नह अगर आप की सास अगर आपको कुछ कह रही है तो आपने सबसे पहले तो यह है कि सुने उनकी उनके आगे बोल दें ठीक है जी हमने वही करना है लेकिन करना वही है जो आपका दिल करता है जो आपका दिल कहता है ठीक है जो आपको सही लगता है ठीक है उनके सामने जी कर द बहस मुबालसा स्टार्ट हो जाता है, बहस करना और ये, कि यार, मतलब शुरू हो जाती है, जी इन्होंने ये कह दिया, उन्होंने वो कह दिया, ऐसे हो कि बहस करने से रिलेशन्शिप खराब होते हैं, आपके पार्टनर के भी, आपके भी. तो आपने बहस से अवाइट करना है जितना हो सकता है यार इगनोर करें लोगों को नेगटिव लोगों को इगनोर करें जरूरत ही नहीं है आपको उनको एहमियत देने की importance देने की ठीक है और इसके बात आती है सबसे important चीज नो के यानि आपने no कहना सीखना है अब हमारे यहां पे joint family system में क्या होता है जब हम शादी करके कोई लड़की जाती है तो उसकी सबसे पहले priority होती है कि यार मैं इतने अच्छे खाने बनाओ मैं इतना अच्छा अच्छा काम करूँ कि हर कोई मुस्से impress हो जाए देखें आप से कोई impress नहीं होगा अगर आपने किसी को impress करना है तो अपने partner को करें अपने husband पे वो time खाने बनाएं लेकिन अजब आप एक अच्छा काम करने लग जाती है perfect काम आपने kitchen समाल लिया है तो फिर वो आपकी एक कुमर duty बन जाती है हर कोई फिर आपको ही बोलता है फिर क्या होते हैं वहां से लड़ाई जगड़े स्टार्ट हो जाते हैं बही हर कोई मुझे पोल रहा है मैं क्यूं करूं तो भी जब आपने स्टार्ट में ही अपना hold रखने की कोशिश की वहां पे और आपको जब एक duty दे दी गई है उसके पाद आपको problem नहीं होनी चाहिए क्योंकि आप चाहती थी वो कि आपको यह हो आपको हर कोई आपकी मतलब मैं इस kitchen में अपना hold रखूं तो आप रखें आप hold kitchen में तो यह की यह चीज और फिर हमें अगर कोई कह देता है family में कि आप मेरे लिए क्या कर दें वो कर दें हम सबसे पहले हाँ जी yes आप कहना भी चाहती है no लेकिन आप कहनी पाती confidence तो सबसे पहले तो आपने family में सबको पहली बात गया कि ना कहना सीना है जिस काम को आपका करने का दिल न नहीं करना no so no आपके दें नहीं मैं मसरूफ हूँ या मैं थोड़ा सा busy हूँ मैं अपने लिए कुछ काम कर रही हूँ तो फिर आपने क्या है ना कहना सीखना है family में यह बहुत ज़्यादा जरूरी होता है वरना लोग हमारी कदर नहीं करते value नहीं देते हमें कि यार यह त बोलें जहां आपकी जरूरत है अगर आप बहुत बेफजूल बोलेंगी बहुत ज़्यादा बेफजूल बाते करेंगी बेफजूल अपनी राए लोगों को उस family में थोपना स्टार्ट करें यह कि इन माने आप आपकी value less हो जाएंगी आपको value नहीं दी जाएगी family में कि य दिवरानी की बात हो रही है कोशिश के रही है यार कि आपको जरूरत ही नहीं है किसी दूसरे के काम में बेफजूल बोलने की लडाई हुई है अगर आपकी नहीं दिवरानी की लडाई ही तो आपको क्या जरूरत है उसके बीच में बोलने की नो आप बोलेंगी यार उनका किज़न को वक्त देना खिदमतें करना ठीक है भई खिदमत आप करें वहना कोई नहीं कर रहा लेकिन सबसे इंपोर्टन चीज़ होती है अपने हस्बंड को टाइम देना अपने हस्बंड के लिए कियर करना अपने हस्बंड के लिए त्यार होना यह चीज़ हम लोग भूल ज आते हैं थोड़ा खुद को टाइम दें थोड़ा अपने हस्पन को टाइम दें पने पार्टनर को टाइम दें उसकी खुशी उसके मूड को देखें उसको क्या पसंद है उसका मूड क्या अधसा है उसको क्या चीज़ चाहिए उस चीज़ को देखें उस चीज़ को समझें दे बेरे साथ किस हद तक खड़ा है आपने उसके साथ खड़े होना है जिन्दगी उस इनसान के साथ गुजान नहीं और किसी के साथ नहीं गुजान नहीं तरीके से रहें आप बे फ़जूल देखें जगड़े कहां से स्टार्ट होंगे जब आप एक बहस करेंगी आप इस है अपनी वैलियो को बरकरार राखें बे बेफडूल बोलना बेफडूल अपनी राए पएश करना ये चीजज जो हती है ना आपको आपकी वैलियो को घिरा देती है आप लोगों को इस चीज queży के आजई हो आघर हम बेफडूल अपनी राए पेश करेंगे ये चीजज है आपको बढ़ चड़कर आगे किसी चीज़ पर हिस्सा लेने की ठीक है आप एक जब आप यह चीज़ है अगले लोग आपको खुद भाख खुद कहेंगे यार उस बंदी को लेकर आउसको को लोग कहो तो यह तो एक तरीका अपने अपने पार्टनर की गदर करें क्योंकि लोग मैं आपको एक पार्टनर के साथ कितना संसेर है अपने पार्टनर की कितनी करता है यह चीज़ सबसे जदा इंपॉर्टन्ट होती है आपके पार्टनर को देखा जाता है कि अपने हस्बंड की कितनी करती है अपने हस्बंड को कितना ख्याल रखती है उसकी पसंद ना पसंद का कितना ख्याल रखती है तो ये चीज़ होती है और मेरे ख्याल से वही वाइफ सबसे जादा कामयाब होता है या वही रिलेशन सबसे जादा अच्छा होता है जिसमें मतलब आप अपने पार्टनर के साथ बहुत साथ संसेयर होती है अब यकीन जाने मैं आप लोगों कसब कुछ ऐसे अपने परसनल एक्सपीनियंस खेर करोंगी कि वाकि मैंने कुछ ऐस ऐसी मस्टेक ही लेकिन बाद में उन मस्टेक से सीखा मैंने सीखा और यकीन माने अपने आपको जरूरत ही नहीं है अपने पार्टनर के खलाफ ख़ड़े होने की उसके खलाफ कुछ बोलने की यहाँ मैंने दुखे कैई जितना आप अपने अफन की लडाई जगड़े को अपने अपने रूम तक एकने होने अपका रिलिशन सेफ है लेकिन अगर आप वही चीजहों को बाहर लोहां को बताना स्सार्ट कर देगे पिर चाहरे झो भी आपकी मजर है आपकी सिस्टर है आपका रिष्टा इससथा वीक होता जायेगा लोगों तक आपकी बाते जाती जाएंगी आप तो बोल जाएंगे आप तो नॉर्मल हो प्यार की और कॉमेंट्स में करके बताएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है ओके जी दौाओं में याद रखिएगा धेर सारा प्यार आप सब के लिए मेरी तरफ से और आप मुझे इतना प्यार दे रहे हैं उसका आपका बहुत बहुत शुक्रिया इतने अच्छे कॉमेंट्स करते रहें मुझे हमत आती रहेंगी क्योंके मुझे आप लोगों की जो है वो स्पोर्ट की जूरत है आपकी हमत की जूरत है और जो मेरी परानी और सब्सक्राइबर है आप सो क्यों तक भी मेरी वीडियो से जाहे और वह भी मुझेदबार सब्सक्राइब करें ओके जिदो हमें यादे केगा लाफेज